नमस्कार दोस्तों, भगवान आप सभी का भला करे और आपकी सारी इच्छाएं मनोकामनाएं पूरी हों। दोस्तों, आज मैं आप सभी को इस हाथ से रिलेटेड महत्वपूर्ण जानकारी व्यक्त करूंगा और यहाँ पर आपकी जो क्वेरी है उसका आंसर देते हुए ओवरऑल पाम रीड सबसे पहले किया जाएगा। तो यहाँ पर जो आपकी क्वेरी है कि कहीं डिफेमेशन ना हो जाए, कोई चीटिंग ना कर जाए, लोन ले रखा है कहीं उस पर प्रॉब्लम ना आ जाए, इन सब के बारे में विस्तार पूर्वक एक एक कर बताया जाएगा। तो सबसे पहले आते हैं फिंगर के लेंथ के विषय में। तो आपकी फिंगर की जो लेंथ है वो पाम के कंपैरिजन में नॉर्मल है, इसको बहुत ज़्यादा लॉन्ग या शॉर्ट कंसिडर नहीं करेंगे, इसे मिक्स या नॉर्मल फिंगर कहा जाता है। ये इस बात को रिप्रेजेंट करता है कि आपके अंदर एडजस्टमेंट और फ्लेक्सिबिलिटी बहुत ज़्यादा है, जिसके कारण आप बहुत सरलता से किसी भी परिस्थिति माहौल के अकॉर्डिंगली ढल जाते हैं या अपने आप को ढाल लेते हैं। जो जातक जीवन में बहुत अलग-अलग तरह के निर्णय लेते हैं, काम करते हैं, हर प्रकार के लोगों के साथ संबंध अच्छे रखना, हर जगह घुल मिल जाना, हर जगह अपने आप को एडजस्टेबल या कंफर्टेबल बना लेना, तो उन लोगों के हाथ में फिंगर की लेंथ नॉर्मल देखने को मिलती है। आपके फिंगर में कुछ गैप मेंटेन हो रहे हैं जो अधिक खर्चीले व्यक्तित्व को दर्शाता है। इस कंडीशन में पैसों पर नियंत्रण बहुत कम देखने को मिलता है, जिसके कारण पैसा सरलता से हाथ से फिसलता है या जाता है। शौक अरमानों को पूरा करने में, जिम्मेदारियों को पूरा करने में, लेकिन फिंगर के बीच का गैप इस बात को नहीं दर्शा रहा है कि पैसा खर्च हो रहा है, ये इस बात का प्रतीक है कि बेफिजुल का पैसा खर्च हो रहा है। तो जो काम कुछ कम चंद रुपयों से भी हो सकता है उसके लिए भी जो जातक ज़्यादा पे कर देते हैं तो फिंगर के बीच में गैप अधिकतर मामलों में देखने को मिलता है। ये थोड़ा इंडिपेंडेंट नेचर देता है और अपने मर्जी के मालिक देखने को मिलते हैं। लिटिल फिंगर की लेंथ थर्ड फिंगर के फर्स्ट पोर्ट तक जा रही है, तो ये कम्युनिकेशन के लिए बहुत अच्छा माना जाता है और बिजनेस के लिए भी, क्योंकि मरकरी जो कारक है वो हमारे intelligence, intellectual communications, marketing skills, work management का है। और अगर इसकी लेंथ अच्छी है तो इस कंडीशन मार्केट सेंस या नॉलेज बहुत अच्छा देखने को मिलता है, जिसके तहत शेयर मार्केट, डिबेंचर बॉन्ड से या ट्रेडिंग से लाभ इस कंडीशन में मिल जाता है अगर थोड़ी बहुत प्रैक्टिस या नॉलेज रखा जाए तो। ये कॉम्बिनेशन किसी भी तरह की हिचकिचाहट, घबराहट या मन के अंदर बात को दबाने की प्रवृत्ति नहीं देता। इनफैक्ट जो काम अपने हाथ में लेते हैं अपने ओर से हंड्रेड परसेंट एफर्ट्स डाल उस काम को परफेक्टली डन भी कर पाते हैं। तो ये कॉम्बिनेशन मेनली बिजनेस या इंडिपेंडेंट वर्क के लिए बहुत अच्छा माना जाता है। थर्ड फिंगर की लेंथ स्ट्रॉन्ग है, जिसके कारण ये रिस्क टेकर बनाता है। बेसिकली ये क्रिएटिव पर्सनैलिटी का साइन होता है, तो हमेशा कुछ ना कुछ अलग या नया करते रहने की आदत होती है और लाइफ में जितना रिस्क लेते हैं उतना ज़्यादा सक्सेस या ग्रोथ होता है। आपके केस में हुआ ये है, अभी हम आएंगे अनदर पाम पिक पे तो देख पाएंगे कि माइंड लाइन आपकी बिखरी हुई है, और माइंड लाइन जब भी बिखरी हो या फिर डबल लाइन में चले तो मेंटल स्ट्रेस वरीज बढ़ाती है। अदरवाइज थर्ड फिंगर की लेंथ जो आपकी है वो इस बात का प्रतीक है कि आपको जीवन में कुछ भी पका पकाया नहीं मिला है और ना ही मिलेगा। जो कुछ भी अर्जित करेंगे सब रिस्क लेकर के अपने दम से ही अर्जित करेंगे। इसीलिए सूर्य पे पहले नीचे बाय फोर के है, फिर ऊपर में जाकर के बाय फोर के का साइन है कि पहले कन्फ्यूज़न या डाउट में काम करेंगे, बाद में उसी काम से लाभ प्राप्त होगा।
तो तीसरी उंगली जब भी किसी की लंबी होती है तो इससे ज़्यादा खुद के काम से रिस्क लेकर के सेल्फ मेड लक क्रिएट करते हैं, जिसके कारण सफलता मिलती है। फर्स्ट फिंगर की लेंथ यहाँ पर आपकी शॉर्ट है तो ये बहुत ज़्यादा डाउन टू अर्थ किस्म का नेचर दे देता है। ये चीज़ अच्छी चीज़ नहीं होती है, क्योंकि आप जैसे जातक वो होते हैं जिनका हक मार लिया जाता है, दूसरे लोग हक लेकर के चल जाते हैं। तो जब खुद का हक भी ना मिले और खुद की हक की लड़ाई भी ना लड़ी जाए तो फर्स्ट फिंगर उनकी शॉर्ट देखने को मिलती है। आपका कोई भी ईजिली मिसयूज़ कर सकता है, मिसगाइड कर सकता है, आपके ऊपर कहीं ना कहीं डोमिनेट कर सकता है, क्योंकि फर्स्ट फिंगर हमारा खुद का रिस्पॉन्सिबिलिटी है, एनालिसिस है, नॉलेज है बेसिकली, और किसी भी तरह का रिस्पॉन्सिबिलिटी। तो जब इसकी लेंथ कम होती है तो आप जैसे ज़्यादा कहीं ना कहीं जिम्मेदारियों से भागते हैं, या एक तरीके से देखा जाए तो आगे से लेकर के जिम्मेदारी नहीं लेते हैं। जैसे लीडरशिप क्वालिटी, टीचिंग क्वालिटीज़, किसी समूह का नेतृत्व करना या लोगों से काम निकलवाने की योग्यता रखना, ये सारी चीज़ें कम होती है। इसीलिए आप जैसे ज़्यादा वो होते हैं जो हमेशा अगर किसी समूह में भी है तो सबसे पीछे रहेंगे, लाइन में है तो सबसे पीछे रहना प्रेफर करेंगे, फ्रंट में नहीं आएंगे, क्योंकि उतना ज़्यादा कहीं ना कहीं सेल्फ कॉन्फिडेंस या सेल्फ रिस्पेक्ट नहीं है। और उसका सीधा असर कहाँ हो रहा है? सूर्य के ऊपर, जो कि आपको बार बार ऐसा लग रहा है कि कहीं नाम खराब ना हो जाए, चीटिंग ना हो जाए, ये आपका सबकॉन्शियस माइंड में फिट हो गया ये बात। और अगर सबकॉन्शियस माइंड में ये परमानेंट रह गया तो ये चीज़ होने में फिर समय नहीं लगेगा जो आप सोच रहे हैं। तो इस कंडीशन का सबसे बेस्टेस्ट और ईजीएस्ट रेमेडी होता है गीता का पाठ करना या फिर गीता सुनना। आपके पास हमेशा गीता की बुक होनी चाहिए, भगवत गीता। वो इतनी दिव्य बुक है कि आप जैसे जातकों को बहुत हेल्प करती है, जिसका भी जुपिटर कमज़ोर होता है, जि, जिसके अंदर में विजडम नहीं होता है, नॉलेज तो है लेकिन यूटिलाइजेशन प्रॉपरली नहीं हो पाता है, एक तरीके से स्किल्स तो है लेकिन यूटिलाइजेशन नहीं हो पाता है। कभी भी लाइफ में प्रॉब्लम हो किसी के पास मत भटकिए, कहीं मत जाइए, सीधे गीता का कोई भी पेज उठा के पलट दीजिए, आपको सॉल्यूशन मिलेगा, विश्वास करना पड़ेगा उस पर। तो फर्स्ट फिंगर जब भी शॉर्ट हो, कभी भी अपने प्लानिंग्स नहीं बतानी चाहिए, कभी भी अपने डिज़ायर एम्बिशंस नहीं बताने चाहिए, किसी के साथ मिल करके काम करने से बचना चाहिए, पैसों के विषय में किसी को कोई जानकारी नहीं देनी चाहिए। आपने जैसी अपने डीप सीक्रेट्स, आपकी काबिलियत, योग्यता, पहचान, तजुर्बा, जो भी कुछ बताया, तो कोई भी उसको यूज़ करने के लिए इजी वे में आपका उपयोग कर सकता है। तो इस कंडीशन में क्या होता है, जिनकी फर्स्ट फिंगर शॉर्ट होती है उनके मुंह से नो नहीं निकलता, क्योंकि ना करते आता ही नहीं है, पता ही नहीं, ज़बरदस्ती जूझना पड़ता है फिर। तो बस ये एक सबसे बड़ी कमी है आपके हथेली में, और यही प्रॉब्लम आ रहा है, और इसी से रिलेटेड प्रॉब्लम ही आएगा, और कुछ प्रॉब्लम आपके पाम में नहीं है इसके अलावा।
फिंगर के ऊपर जब सीधी खड़ी रेखाएं होती हैं तो फ्रेंडली नेचर एंड अप्रोच दे देती है, तो जो कि अच्छी बात है, मित्रतापूर्वक स्वभाव होता है। जब भी किसी का फर्स्ट फैलेंज के ऊपर आइलैंड का फॉर्मेशन, माफ़ करें, यानी एक तरीके से नॉट जो है बनता है, ये नॉट है, यहाँ पर आइलैंड नहीं होता है, तो नॉट जब लिटिल फिंगर के फर्स्ट फैलेंज पर बनता है तो ऐसे जातक व्यापार में बहुत ज़्यादा सिंसियर होते हैं, प्रगति करते हैं, तरक्की होती है, बशर्ते इंडिपेंडेंट काम करना चाहिए, क्योंकि आपके काम में किसी की भी दखल अंदाजी आपके काम को बिगाड़ देगी। तो ये जो नॉट है क्लियर है, इसीलिए इस कंडीशन में as a consultant, as a sales management, as a HR, as a financial management या एज अ कोई भी इंडिपेंडेंट वर्क बिजनेस, इन सब में तरक्की निश्चित रूप से मिल जाती है। फिंगर के जो नोट्स हैं यहाँ पर आपके वो डेवलप क्लियर कट नहीं है, जो कि एक कंफ्यूजिंग माइंडसेट की निशानी होता है। डिसीजंस लेने में डिफिकल्टीज होती है, किसी ना किसी व्यक्ति विशेष के गाइडेंस या सपोर्ट की आवश्यकता पड़ती है डिसीजन लेने के लिए। फेलेंजेस या इंटरनल मार्क्स की स्थिति ठीक है तो स्टेमिना, एनर्जी, रोग प्रतिरोधक क्षमता ठीक रहेगा। थंब का साइज यहाँ पर आपका कुल मिलाकर के ठीक है, सशक्त है, और जहाँ थंब का जॉइंट पॉइंट है मांसल कम है तो लड़ाई झगड़ा बहसबाजी जैसी चीज़ों से दूर देखने को मिलेंगे। फर्स्ट फेलेंज जब स्ट्रांग होता है तो विल पावर बहुत मजबूत दे देता है, यानी इच्छा शक्ति। तो आप जीवन में जितनी मेहनत करते आए हैं वो सब जुनूनियत में या इच्छा के बदौल बदौलत करते आए हैं। तो आपके अंदर जैसी विजडम बढ़ता है तो और बड़ी इच्छाएं उत्पन्न होगी और बड़े एक तरीके से मनोकामनाएं आपकी उत्पन्न आपके अंदर उत्पन्न होना शुरू होगी, जिसकी सिद्धि के लिए आप मेहनत करेंगे तो बहुत बेटर कंडीशन में लाइफ में आप पहुंचते जाएंगे। तो आपकी सबसे बड़ी ताकत आपका इच्छा शक्ति है, इच्छा बल है। जिस काम में इच्छा रहा उस काम को तुरंत किया, वो काम बन जाएगा आपका। इच्छा शक्ति है लेकिन काम को देरी से शुरू किया तो इच्छा शक्ति दब जाएगी, और इच्छा शक्ति है, काम भी शुरू कर दिया है लेकिन उसमें दूसरों के राय ले लेकर के काम कर रहे हैं, दूसरों को इंगेज करके काम कर रहे हैं, तो भी आपको दिक्कत आ जाएगा। तो इन दो तीन चीज़ों से बच के रहना है। यव का चिन्ह यहाँ पर होना मटेरियलिज्म दे देता है लाइफ में। तो मटेरियलिज्म यानी बहुत अच्छा सुख सुविधा, रईसी। इस कंडीशन में जितनी भी सुख सुविधाएं हैं, जैसे अच्छा रहन सहन, घर बार, सब कुछ मिलता है, और मेडिटेशन, योग, प्राणायाम, आध्यात्मिकता के द्वारा अत्यंत सुख, शांति व प्रसन्नता प्राप्त होती है। शादी के बाद भी सुख सुविधाएं निश्चित रूप से बढ़ती हैं, भले ही आपके केस में लोन लेकर के वो चीज़ें हो रही हों, लेकिन योग का साइन आपको जीवन में सुख तो देगा और बहुत आरामदायक जीवन शैली देना शुरू कर देगा या चिंता मुक्त जीवन शैली देना शुरू करेगा अगर आप किसी भी तरह का रिचुअल जीवन में फॉलो करना शुरू करते हैं।
पाम का जो यहाँ पर आपका स्ट्रक्चर है वो रेक्टेंगुलर शेप में अवेलेबल है, तो शारीरिक मेहनत के बजाय मानसिक मेहनत बहुत अच्छे से कर पाते हैं। Lots of dream, desire and ambitions जीवन के प्रति देखने को मिलता है। और जैसा कि देख सकते हैं कि जुपिटर की फिंगर थोड़ी शॉर्ट है, तो इच्छाएं होती हैं, एम्बिशंस भी होते हैं, लेकिन लो लेवल के ही रह जाते हैं, सीमित रह जाते हैं, यानी बड़े नहीं हो पाते। सिर्फ घर परिवार या एक तरीके से जो जेन्युइन नीड्स हैं वहीं तक सीमित रहती है, उससे ज़्यादा बड़ा नहीं हो पाता। इसलिए जुपिटर एक बार आपके पाम में स्ट्रांग हो गए, सब कुछ ईजी आपके लाइफ में रातों रात हो जाएगा। इसके बाद में आते हैं अनदर पाम पिक पे। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं आपके गुरु के क्षेत्र के विषय में सर्वप्रथम तो गुरु का क्षेत्र इसी कारण से थोड़ा दब गया, तो इस कंडीशन में फैमिली में इज्जत नहीं मिल पाती। जुपिटर माउंट जब भी दबा हुआ रहता है या कम होता है तो जितना फैमिली के लिए सोचा हुआ होता है वो चीज़ नहीं मिल पाता। आपको सिर्फ अपने फैमिली को देना ही है इस जन्म में, ये चीज़ ध्यान रखिए। लेकिन एक अच्छी बात इसमें यह है, एक नहीं दो अच्छी बात इसमें यह है कि यहाँ पर आपकी एक आड़ी रेखा मजबूती से शनि की तरफ जारी है, जिस जो इस बात का इंडिकेशन देती है कि आपके बच्चे बहुत लायक, संस्कारी या भाग्यशाली निकलेंगे। तो जब भी किसी व्यक्ति को सांसारिक, पारिवारिक, दाम्पत्य सुख या बच्चों से सुख मिलता है तो इस तरह की आड़ी रेखाएं आना शुरू होती है। जो जातक बहुत ज़्यादा दयालु, कृपालु, दूसरों का अच्छा चाहने वाले, सोशल वर्क करते हुए देखने को मिलते हैं। डायरेक्टली इनडायरेक्टली कोई भी काम सोशल वर्क से रिलेटेड उनके पाम में ये कॉम्बिनेशन होता है। तो आप दूसरों का दुख दर्द समझ पाने में, सहयोग दे पाने में और अपना नाम सम्मान बढ़ा पाने में सक्षम रहेंगे। और आपके जितने भी ये पुण्य कर्म है वो कहाँ से आ रहा है? बच्चों से आएगा। तो ये कॉम्बिनेशन एक अच्छा है। दूसरा, एक त्रिशूल का चिन्ह शनि पर हमको बनता हुआ दिखाई देने लग रहा है और ये चिन्ह बहुत ही रेयर और पॉजिटिव होता है। ये कॉम्बिनेशन एक से ज़्यादा माध्यम से पैसा देता है, तरक्की बरकत देता है और बहुत सारे लोगों की जिम्मेदारी उठा पाने में सक्षम होते हैं और रहस्य विद्याओं के प्रति रुचि और बहुत ही आकस्मिक या अलग तरह का ज्ञान अथवा सिक्योरिटी जीवन में देता है, जिसके कारण किसी तरह का नुकसान होता नहीं अथवा होते होते बच जाते हैं। तो त्रिशूल का जब भी चिन्ह हो तो शिव जी की आराधना इसलिए कही जाती है क्योंकि शिव जी महाकाल हैं और शनि यहाँ पर आपके समय को भी दर्शाते हैं और यहाँ पर त्रिशूल का चिन्ह महाकाल की आराधना या शिव जी की आराधना से आपके भाग्य में वृद्धि करवाएगा। तो ये कॉम्बिनेशन बहुत अच्छे दिखाई दिए और बहुत ही इमीडिएट ये क्रिएट होना शुरू हो रहा है आपके पाम में और अभी इन फ्यूचर ये और मजबूत होते जाएंगे, तो इसीलिए आपका जीवन शैली निश्चित रूप से बहुत अच्छा होता जाएगा। यहाँ पर इसके अलावा और जो प्रोग्रेस लाइंस हैं, ये प्रोग्रेस लाइन का कनेक्शन ना माइंड लाइन से ना लाइफ लाइन से। तो जब भी किसी व्यक्ति के अंदर इच्छा खुद के लिए नहीं बल्कि दूसरों के लिए ज़्यादा होती है, तब इस तरह की प्रोग्रेस लाइंस आ जाती हैं। तो आपको जो आत्मीय सुख मिलता है वो दूसरों की खुशी के कारण मिलता है और वो खुशी अगर आपके कारण हो तो और बड़ी बात है। तो गुरु की स्थिति सामान्यतः ठीक स्थिति में है और अच्छी स्थिति में हो सकती है अगर इसका उपाय किया जाए। शनि की स्थिति में सिर्फ ये कॉम्बिनेशन अभी अच्छा क्रिएट होता दिख रहा है, बाकी अभी तक जितनी भाग्य रेखा सब आधी अधूरी आपकी है। अब जैसे चंद्र की भाग्य रेखा को ले लीजिए, चंद्र की भाग्य रेखा में बिल्कुल भी दमखम नहीं है तकरीबन पैंतीस की उम्र तक, क्योंकि बिल्कुल धुंधली होकर के चल रही है। पैंतीस के बाद से यहाँ पर भाग्य रेखा आई और इसके सहयोग में एक दूसरी भाग्य रेखा छत्तीस के लमसम में आई और ये रेखा सीधे मस्तिष्क पे आकर के रुक गई। मस्तिष्क रेखा खुद का बुद्धि, विवेक या ज्ञान होता है और इस कंडीशन में जिस भी व्यक्ति के जीवन में करियर ट्रांसफॉर्मेशन होता है, अर्निंग सोर्सेज में चेंजेस होता है, प्रोफेशनल लाइफ में चेंजेस होता है खुद के डिसीजंस के कारण, तो लक लाइन माइंड लाइन पे रुक जाती है। तो ये कॉम्बिनेशन आपको आपके जीवन में 43 और अप्रोक्सीमेटली 44 के एज के मिड में रहेगा, जिसमें प्रोफेशनल लाइफ में चेंजेस होगा। ये चेंजेस कंपेरेटिवली अच्छा रहेगा। क्यों ऐसा? क्योंकि यहाँ पर जो अनदर लक लाइन निकल रही है वो सूर्य क्षेत्र के जस्ट नीचे से निकल रही है और इसका तात्पर्य होता है कि जो मान सम्मान कमाना चाहिए वो आप कमा सकेंगे और हो सकता है ये रेखा आगे चल के शनि या सूर्य की तरफ चल जाए तो फिर संतुष्टि, खुशी अथवा सारी मनोकामनाएं सिद्ध व पूर्ण हो जाएगी आपकी। अब क्या होता है हथेली में कि जब भी भाग्य रेखा मस्तिष्क या हृदय रेखा पर रुकती है या कहें कि शनि तक नहीं पहुंचती है तो कोई भी काम पूरा नहीं होता है, हर काम आधा अधूरा या रुक रुक करके होता इसमें दिखाई देता है। और इस इन्हीं सब कारणों से जीवन में असंतुष्टि या फिर भय की एक तरीके से दशा और चिंताओं की दशा शुरू हो जाती है, क्योंकि किसी भी तरह के काम से पूर्णतः परिणाम कहाँ मिल पा रहा है। तो यहाँ पर अगर भाग्य रेखा में बढ़ोतरी चाहिए तो यहाँ पर आपको शिव जी की आराधना करना होगा। शिव जी ही आपका बेड़ा पार लगा सकेंगे, क्योंकि वो साफ-साफ रूप से हमको इंडिकेशन दे रहे हैं कि उनकी कृपा दृष्टि आपके ऊपर है। ऐसा देखने को मिला है अभी कुछ रिसर्च में रिसेंटली की कि जिन किसी के भी हाथ में त्रिशूल जैसा चिन्ह बनता है कहीं भी, वो जातक अपने जीवन में ईमानदार या भोले होते हैं और वो लोग के अंदर छल कपट नहीं देखने को मिलता। इसीलिए इस तरीके के चिन्ह आना शुरू होते हैं जो दर्शाते हैं कि आप अब कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा अच्छा होना शुरू हो रहे हैं और इतना अच्छा होना लाभकारी नहीं है जीवन के लिए। तो शिव जी की आराधना में फिर लोग ही वही आते हैं जो आप आपके जैसे हों, अच्छे हों, साफ सुथरे दिल या मन के हों। तो ये चीज़ साफ साफ दिखाई दे रही है तो आंख बंद कर उनकी आराधना शुरू करनी चाहिए। तो आपके भाग्य रेखा में बढ़ोतरी, शुभ परिवर्तन तो हो रहा है। आपके पाम में मरकरी लाइन भी अच्छी डेवलप हो रही है, लेकिन क्या है कि सभी रेखाएं अभी कमज़ोर है, आधी अधूरी है। जैसे भाग्य रेखा आधी है, मरकरी लाइन अभी कमज़ोर है, इन सब में थोड़ी बहुत भी बढ़ोतरी आ गई या मजबूती हो गई फिर तो मनी ट्रायंगल तो बन ही गया, जिसके बाद में पैसा आना रुकना, पैसे का सदुपयोग होना, इवन आप दूसरों को पैसा देना शुरू करेंगे अगर ये मनी ट्रायंगल बन गया तो।
तो ये कॉम्बिनेशन अच्छा है। अब यहाँ पर हम देखेंगे एक कॉम्बिनेशन, वो है ट्रायंगल का। ट्रायंगल का कॉम्बिनेशन मंगल, ये पूरा का पूरा मंगल का क्षेत्र है यहाँ से यहाँ तक, ये आउटर मार्स और ये इनर मार्स। तो मंगल के क्षेत्र पे जब भी ट्रायंगल का साइन आता है या स्क्वायर का, तो ये प्रॉपर्टी में इन्वेस्टमेंट कराता है। तो यहाँ पर ये जो ट्रायंगल का साइन आ रहा है आपके पाम में, ये 45 के एज तक आ रहा है। तो यानी 45 के एज तक आते आते आपको सिक्योरिटी आपके काम में, प्रॉपर्टी, प्रॉस्पेरिटी या जिस भी कारण से लोन लिया है उसमें आपको मिल जाएगा। तो उसके बाद में आप अपने लोन को सरलता से सधा या ख़त्म कर पाने में सक्षम रहेंगे। और नए नए तरह के लोन्स ले सकते हैं काम करने के लिए, क्योंकि मरकरी लाइन अभी भी आपके पाम में निकल रही है माइंड लाइन से, जो बिजनेस सेंस, बिजनेस लक और इनिशिएटिव लेने की आदत व्यक्तित्व में देता है। और एक इनिशिएटिव आपने जैसे कि तकरीबन 39 और 40 के एज में लिया, दूसरा इनिशिएटिव 46 और 7 के एज में आप लेंगे। और अगर यहाँ पर रेक्टेंगल का फॉर्मेशन बन गया जो तकरीबन आधा बन चुका है, तो ये एक से ज़्यादा गाड़ी, घर बार का सुख तो देगा ही, एक से ज़्यादा प्रॉपर्टीज़ या मल्टी सिटीज़ का प्रॉपर्टी या फिर मल्टी सिटीज़ का वर्क आपका देखने को मिल सकता है, क्योंकि ये पूरे के पूरे कॉम्बिनेशन सिक्योरिटी के हो जाते हैं, वेल्थ सिक्योरिटी के। अब सूर्य के ऊपर में हम देखेंगे तो सूर्य की सबसे पहली बात, आपका शनि का क्षेत्र यहाँ से कमज़ोर है और सूर्य का क्षेत्र इन दो जगह से कमज़ोर है। तो जब भी शनि या सूर्य के बीच में इस तरह से दबाव देखने को मिलता है तो इस कंडीशन में लाइफ के प्रति क्लैरिटी, कॉन्फिडेंस की बहुत ज़्यादा कमी हो जाती है, विज़न क्लियर नहीं हो पाता है। और सूर्य और बुध के क्षेत्र के बीच में या सूर्य के क्षेत्र में जब कमी देखने को मिले तो इस कंडीशन में सेल्फ डाउट बहुत ज़्यादा क्रिएट होता है। आप जैसे ज़्यादा वो है जो हर जगह अपनी गलती सबसे पहले देखते हैं कि मेरी ही गलती है इसमें, मेरे ही द्वारा ये चीज़ हुआ, जबकि सामने वाले की गलती है, सामने वाले को पता भी है कि आपको कोई प्रॉब्लम है नहीं, आपने कुछ प्रॉब्लम क्रिएट किया ही नहीं, लेकिन सेल्फ डाउट की जो भावना है वो कहीं ना कहीं जा नहीं रही है और वो जाती भी नहीं है। इसीलिए हर चीज़ का डाउट खुद के ऊपर आना शुरू हो जाता है। इस चीज़ को ठीक करने के लिए गायत्री मंत्र का जाप कर सकते हैं, सूर्य देव की आराधना कर सकते हैं, सूर्य नमस्कार कर सकते हैं। और सबसे आसान और सरल उपाय इसमें यह है कि पिता व उनके समान जितने भी बुजुर्ग लोग हैं उन सबका आशीर्वाद ले सकते हैं अथवा उनकी भी आराधना कर सकते हैं। तो ये चीज़ क्या करेगी कि आपकी कुल देवी देवताओं को भी आपके प्रति आकर्षित करेगी या आशीर्वाद आपको प्राप्त होगा। तो उससे लाइफ में जो भी आपके सेल्फ डाउट हैं, खुद के रिगार्डिंग कॉन्फिडेंस की कमी है, फियर की भावना जो है वो ख़त्म निश्चित रूप से हो पाएगी। आपका सूर्य पर जब मल्टीपल्स लाइन किसी का भी होता है नीचे की तरफ, तो ऐसा जातक हर क्षेत्र में हाथ आजमाता है, हर तरह का काम करते हैं, हर तरह का रिस्क लेते हैं। तो इस कंडीशन में अलग-अलग तरह के काम करने से प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन एनर्जी जो है वो बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हो जाती है, जिसके कारण फोकस में कमी हो जाता है। और आगे चल के क्या हो रहा है कि वही बाइफर्केट का साइन बन रहा है, छोटे-छोटे और ब्रांचेस आ रहे हैं। तो जब उन सारे काम से लाभ मिलना शुरू होता है या लाभ होने के आसार उत्पन्न होते हैं, तो ऐसे कॉम्बिनेशन आ जाते हैं अपर पोजीशन में, जो दर्शाते हैं कि पैसे की, योग्यताओं की, सम्मान की कमी नहीं होगी और बहुत सारे लोगों का काम आपके बलबूते पर, नाम के बलबूते पर यानी हो सकता है। तो सूर्य पे जो कमी है वो पर्वत दबने के कारण और शनि के दबाव के कारण ही है। अब जैसे यहाँ पर ये जो रेखा आप देख रहे हैं, ये सब रेखा आपकी विद्या रेखा है और विद्या रेखा इस बात का प्रतीक है कि आपके अंदर जो ज्ञान है वो दूसरों के लिए बहुत उपयोगकारी है, क्योंकि आपने हर क्षेत्र में या हर विषय के बारे में एक्सपीरियंसेस गेन कर रखा है। लेकिन क्या हो गया कि वो एक्सपीरियंसेस का लाभ आपको नहीं मिल रहा है, वो ज्ञान का लाभ आपको नहीं मिल रहा है। क्यों? क्योंकि शनि का क्षेत्र कमज़ोर हो गया तो हर चीज़ देरी से हो जाती है, और जुपिटर की फिंगर हमने देखा वो भी कम है, तो नॉलेज या रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ का प्रॉपर यूटिलाइजेशन नहीं हो पाता। इधर पे बीच में जो रेखा देख रही है घर का ही सुख देता है। जो जातक संघर्ष के बाद सफलता प्राप्त करते हैं, आलीशान घर का सुख भोगते हैं, किसी तरह की सुख सुविधाओं संसाधनों में जब कमी नहीं होती है, कंसल्टेंसीज इससे या कम्युनिकेशन से लाभ बहुत मिलता है, तो ऐसे रेखा आ जाती है। यही रीज़न भी है कि मरकरी के ऊपर हम मल्टीपल्स लाइन देख पा रहे हैं, जो अच्छा बिजनेस सेंस और वर्क मैनेजमेंट या कम्युनिकेशंस को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो इस कंडीशन में अगर अपने कम्युनिकेशन को बढ़ाएं, लोगों को जोड़ें, तो बहुत सारे काम कॉन्टैक्ट्स के ही बलबूते पर आपके हो जाएंगे। हार्ट लाइन से जब रेखा ऊपर की तरफ हो तो पार्टनर के प्रति डेडिकेटेड ऑनेस्ट बनाता है, और नीचे की तरफ हो तो मातृभक्त, पूर्वजों के प्रति सेवा, सेवा भाव देता है। अब यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर एक हल्की हल्की सी इस तरह की सी लहरदार रेखा चल रही है हार्ट लाइन के पैरेलल, और एक हार्ट लाइन तो बिल्कुल ठीक है। तो देखिए ये कॉम्बिनेशन क्या करता है, मूड स्विंग्स देता है। जब एक से अधिक हृदय रेखा हो जाती है तो बार बार भावनाओं में, सोच में, इच्छाओं में परिवर्तन होता है, जिसके कारण कौन सी बात अच्छी बुरी लग जाए ये तो आप भी जज नहीं कर सकते, और किस बात से बहुत ज़्यादा प्रभावित हो जाएं ये भी नहीं पता। ये कॉम्बिनेशन हेल्थ प्रॉब्लम भी दे सकता है अगर बहुत ज़्यादा इमोशनल स्ट्रेस या ट्रबल आ गया तो। ये रेखा यहाँ पर जो अवेलेबल हुई है वो थर्टी सेवन एंड एट में हुई है, और ये रेखा कंटिन्यू फिफ्टी फोर केस तक जा रही है। क्यों जा रही है? क्योंकि आप अपने इमोशंस को इग्नोर कर रहे हैं, काम नहीं कर रहे हैं इमोशंस के ऊपर में। आपका जो नेचर है एक्चुअल में वो देखा जाए तो एक वर्कोहॉलिक भी है, सीरियस टाइप का भी है, और बहुत सारी बातों को छुपाने वाला भी है। आप अपने गम या दुख को इसलिए भी नहीं बताते क्योंकि लगता है कि क्या सामने वाला अंडरस्टैंड करेगा, क्या कर सकता है। तो जो जातक इमोशनल होते हैं, सेंटिमेंटल होते हैं, लेकिन अपने इमोशंस को बहुत ज़्यादा हाइड कर लेते हैं परिस्थितियों के कारण, तो हार्ट लाइन में ऐसे कॉम्बिनेशन आ जाते हैं। सबसे अच्छा रेमेडी है राग यमन सुनना। ये सुनने से आपको जो अनुभव होगा वो अनुभव आप साझा ही नहीं कर पाएंगे, क्योंकि आपके लाइफ में मैजिक होना शुरू हो जाएगा। और इस विषय में मैं जितना बताऊं उतना कम है, ये एक्सपीरियंस आप करके ही देखिए। एक्सट्रीम लेवल का सेटिस्फेक्शन और एक्सट्रीम लेवल का बदलाव रातों रात जो आता है जीवन में, वो मैजिक आप देख सकेंगे। सारे इमोशंस क्लियर हो जाएंगे वो सुनते ही। इसके बाद में यहाँ पर हम देखें तो मंगल से रेखा आकर के जो है टच की है हार्ट लाइन के ऊपर में। देखिए ये कॉम्बिनेशन एग्रेसिव बनाता है और इसने आपको जो सबसे मेजर जो स्ट्रेस वरी या नुकसान दिया वो अप्रोक्स 23 एंड 5 के मिड में दिया, यानी फ्रस्ट्रेशन, एग्रेशन और फैमिली लाइफ ट्रबल। अब क्या हुआ कि यहाँ पर हम देखेंगे तो बायफोर्क का साइन इस तरह से और फिर इस तरह से बायफोर्क का साइन बना हुआ है। ऐसा कुछ नहीं है इस कंडीशन में, हुआ सिर्फ इतना है कि रेखा आकर के एक रेखा सीधे शनि की तरफ चल गई है मंगल से होते हुए, जो इस बात का प्रतीक है कि आपके लाइफ में ये रेखा आई थी नुकसान करने, घटना दुर्घटना करने, और ये समय था आपके जीवन का 26 और अप्रोक्सीमेटली 28 के मिड में, 26 से 28 के मिड में फैमिली हेल्थ और मेंटल हेल्थ को स्ट्रेस देने ये रेखा आई थी, लेकिन ये चल गई शनि पे। तो यानी उस समय जो भी आपके साथ नेगेटिव इवेंट हुआ उससे अंततः आपको लाभ ही मिला। यानी कहते नहीं है घटना दुर्घटना से लाभ पाना, ठोकर खाकर ठाकुर बनना, वो चीज़ आपके 26 से 28 के मिड में हुआ। और एक रेखा जो ये है ये आपको हेल्थ इशू दे सकता था, लेकिन इसने प्रॉब्लम उतना क्रिएट नहीं किया। बचपन में मानसिक तनाव, घरेलू परेशानी देखने को मिल गया। जो जातक बचपन में बचपन ना जीते हुए दुनियादारी सीख लेते तो उनके ऐसे द्वीप का चिन्ह बनता है, जो रिस्ट्रिक्शंस को बहुत ज़्यादा रिप्रेजेंट भी करता है। रिस्ट्रिक्शन यानी ग्रोथ में रिस्ट्रिक्शंस, प्रोग्रेस में रिस्ट्रिक्शंस, हमेशा तनाव की स्थिति बने रहना, अपने पे ध्यान या प्रगति पे ध्यान नहीं हो पाना ज़्यादा। इसके बाद में यहाँ पर आपकी जो मस्तिष्क रेखा है उसकी स्थिति ठीक है, लेकिन यहाँ पर हम देख सकते हैं कि इसमें बिखराव आना शुरू हुआ। तो जब भी इसमें इस तरीके से बिखराव आता है या कोई एक हल्की सी बहुत सपोर्ट में एक लाइन ऐसी चलती है जो यहाँ चल रही है, यही वो रेखा है जो मेंटल स्ट्रेस को बढ़ाती है, डाउटफुल बनाती है और और ज़्यादा इसने चिंताओं को चौंतीस पैंतीस के बाद से बढ़ाया। अभी के समय पे स्थिति थोड़ी ठीक है और आगे चल के और ठीक हो जाएगी, तो उसके लिए आप बेफिक्र रहिए। आप इस चीज़ का ध्यान रखिए कि आपकी मस्तिष्क रेखा सीधे है, तो जि, जितना ज़्यादा स्पष्ट रहेंगे अपने जीवन में, जितना ज़्यादा नेगेटिव थिंकिंग, ओवर थिंकिंग से दूर रहेंगे, जितना ज़्यादा अपने अंदर हिम्मत रखेंगे, उतना अच्छा जीवन आपका होता जाएगा।
और जितना ज़्यादा डाउट्स रखेंगे, नेगेटिव थॉट रखेंगे, तो ये देखिए मंगल की रेखा आना शुरू हो रही है, ये रेखा कोर्ट कचहरी दे देती है। तो ये रेखा कमज़ोर है, बाकी रेखाओं की तरह ये भी मजबूत नहीं है। तो ये रेखा ख़त्म हो सकती है अगर आपने अपने मानसिकता पे सुधार किया तो। पॉजिटिव सुनना है, कहना है, पॉजिटिव रहना है, आपके हाथ में है कर्म करना, और कर्म जो है वो जिनके हाथ में है वो है शिव जी, उनकी आराधना करिए, कभी पीछे पलट के देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आपकी मस्तिष्क रेखा ठीक है, स्पष्ट है, सीधे है, तो सीखने समझने की क्षमता, योग्यता बढ़िया है। और मरकरी लाइन देखिए इसमें टच किया है तो बिजनेस में और इंडिपेंडेंट वर्क में बहुत आपको लाभ है और उसके द्वारा ही बहुत ज़्यादा प्रगति है। जीवन रेखा में एक, दो और हल्की सी ये रेखा तीन बार जो है राहु रेखाओं ने प्रॉब्लम दिया आपको, अट्ठाईस, तीस और बत्तीस में। लेकिन बत्तीस में क्या था कि प्रोग्रेस लाइन निकला तो लाइफ लाइन बहुत बैलेंस हो गया, और फिर उसके बाद एक जो है उनतीस तीस में भी निकला तो अपने एफर्ट से इस पीरियड में भी लाभ मिल रहा। एक चौबीस पच्चीस में भी निकला था तो उसमें भी आपने प्रगति किया। अब रेखा सीधे बाहर की तरफ जा रही है, जो कार्य के प्रति रुचि, तरक्की, जन्म स्थान से दूर प्रगति, इन तीनों चीज़ों को दर्शा रहा है। और बायफोर का साइन यानी एक से ज़्यादा जगह पर रेसिडेंस होना, ट्रैवलिंग्स होना, या अपना काम एक से ज़्यादा जगह पर स्थापित होना। अगर ये मरकरी लाइन स्ट्रांग हो गई तो ये समय आपके जीवन का रहेगा अप्रोक्सीमेटली 44 और 43 के मिड का। तो इस पीरियड में कोई ना कोई खुद का नया काम और उस नए काम से बहुत ज़्यादा प्रोग्रेस आपको मिलता हुआ दिखाई देगा। अंदरूनी मंगल की स्थिति, बाहरी मंगल की स्थिति ठीक है तो शारीरिक गठन, बल ऊर्जा, मानसिक बल ठीक है, फिजिकल फिट, मेंटली अलर्ट रहेंगे। शुक्र का क्षेत्र भी विकसित ठीक है, जिसके कारण तमाम तरह की सुख सुविधा जैसे अच्छा रहन सहन, खान पान, ऐश्वर्या भरी जिंदगी, एक से ज़्यादा गाड़ी, घर बार का सुख आपको निश्चित रूप से प्राप्त होगा। आड़ी रेखा यहाँ जो है वो अनावश्यक चिंताएं जो ओवर थिंकिंग, नेगेटिव थिंकिंग से दे देती है, लेकिन देखा जाए तो सीधी खड़ी रेखा भी इनफ अमाउंट में अवेलेबल है, जो दर्शा रही है कि लाइफ बहुत सारे मौके दी है और आगे भी देगी आपके जीवन को सुधारने के लिए। रिस्क लेने से पीछे मत हटिएगा। ये शुक्र आपको जीवन में सारी रईसी समृद्धि देगा, सारे प्लेजर की फुलफिलमेंट करेगा, सारी इच्छाओं की पूर्ति करेगा। और जिस भी तरह का आपको डर, भय, चिंता है प्रोफेशनल लाइफ, फ्यूचर लाइफ, सब के रिगार्डिंग, वो सिर्फ जुपिटर के वीक, सैटर्न एंड सन के वीक होने के कारण है। क्योंकि जुपिटर वीक होता है तो नॉलेज होता है पर यूटिलाइजेशन नहीं हो पाता, विजडम की बहुत कमी हो जाती है। सैटर्न वीक होता है तो हमेशा काम रुक रुक करके देरी से या अत्यंत प्रयत्न प्रयास के बाद होता है। सूर्य का क्षेत्र वीक हो तो जितना भी मेहनत हो पर नाम सम्मान नहीं मिल पाता या उतनी कामयाबी नहीं मिल पाती जि-, जिसके हकदार हैं। जैसे कि किसी के लिए बहुत समर्पित रहे लेकिन क्रेडिट रिवॉर्ड अवार्ड नहीं मिला, मेहनत आपका क्रेडिट कोई और ले गया। तो ये सारी स्थिति के लिए अलग-अलग रेमेडी नहीं करना है, सिर्फ एक रेमेडी करिए बस, यही आपका सब जो भाग्य के सितारे हैं, ताला जो लगा हुआ है उसको खोल देगा बहुत सरलता से।
चंद्र का क्षेत्र विकसित ठीक है, सकारात्मक सोच रख सकारात्मकता को सरलता से आप बढ़ा सकते हैं। और दो कॉम्बिनेशन आधे अधूरे हैं, अगर ये प्रोमिनेंट हो गए तो आपके जीवन में दिन दुगनी रात चौगुनी उन्नति हो जाएगी। ट्रायंगल और स्क्वायर का साइन। एक रेखा और है जिसे पूर्व पुण्य रेखा कहते हैं, जो कंफर्मेशन देता है कि संघर्ष इस कंडीशन में बेकार नहीं जाता और संघर्ष के बाद जिनको सफलता प्राप्त होती है तो ये रेखा आती है। ये रेखा अपना शुभ प्रभाव आपको 45 के एज से देगी, जिसमें नाम सम्मान आपका बढ़ेगा। और ये है आपका लेफ्ट हैंड, यहाँ पर भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, बस सूर्य पे ये देख सकते हैं कि बायफोर्क का साइन है जो कंफ्यूजिंग माइंडसेट देता है, अलग-अलग तरह के काम करके एक्सपीरियंस लेते हैं, लेकिन अंततः सूर्य की रेखा मरकरी की तरफ गई, इसलिए कम्युनिकेशन, बिजनेस, इंडिपेंडेंट वर्क और कॉन्टैक्ट्स के थ्रू लाभ इस कंडीशन में मिलता है। माइंड लाइन भी सीधे जा रही है, लेकिन दो ब्रांचेज इसमें से मरकरी की तरफ गया तो ज़्यादा आपका दिमाग व्यापार या खुद के काम में लगेगा। दोनों हथेली में चंद्र की भाग्य रेखा लमसम है तो दूसरों के सहयोग और जन्म स्थान से दूर प्रगति देता है। दोनों हथेली में जो राहु की रेखाएं हैं वो खत्म होती दिखाई दे रही हैं, इसलिए जीवन बहुत ज़्यादा स्पष्ट, सुखमय, तनाव से मुक्त देखने को मिलने लगेगा। और ये सारे सुख सुविधा आपको चौवालीस की उम्र से आना शुरू हो जाएगा लमसम। तो ये थी सबसे महत्वपूर्ण बातें आपके हाथ के रिगार्डिंग। आशा करता हूँ सभी प्रश्नों का उत्तर मिल गया हो। आपके अंदर विराजे ईश्वर को मेरा प्रणाम।